आज हम आए हैं सुबह सुबह खेत में और मेरे आजू बाजू में आप देख रहे हैं बहुत सारे हैं ग्राम प्लांट्स। इस ग्राम प्लांट्स में कुछ दिन के बाद में आपको ऐसे शॉर्ट वाले लेग्यूम्स दिखाई देंगे, ओके, जिसको आप लोग एंजॉय करेंगे। लेकिन आज हम यहाँ पे आए हैं इसके फ्लावर को समझने के लिए। सो बच्चों, एनसीईआरटी में आपने vexillary aestivation मतलब papilionaceous corolla पढ़ा है, जो कि हमें ग्राम के फ्लावर में दिखाई देता है। चलो आइए इसको प्रैक्टिकली हम समझते हैं। सो बच्चों, ग्राम फ्लावर में आप देख रहे हैं कि यह सबसे बड़ा इसका पेटल, ओके, जिसको बोलते हैं स्टैंडर्ड पेटल। इसके अंदर ये जो दो छोटे-छोटे हैं इसको बोलते हैं विंग्स पेटल, ओके, और ये है स्टैंडर्ड, ये है दो विंग्स, और इसके अंदर जो आप एकदम दो छोटे दिख रहे हैं ये फ्यूज्ड पेटल है जिसको बोलते हैं keels. So one standard, two wings and one keel, ऐसे ये होता है फाइव पेटल वाला papilionaceous corolla. जब हमने किल्स पेटल को रिमूव किया तो इसके अंदर हमें इस तरीके से एंड्रोशियम भी दिखाई दिए हैं, गाइनोशियम भी दिखाई दिया है। हाथ लगाते हैं तो यहाँ पे पोलन ग्रेन्स भी हमारे हाथ को लगते हैं।